तो स्वागत है आप सभी का कोहली क्लासेज में। तो आज हम लोग देखेंगे Bihar current affairs में मई 2024 का वन लाइनर। चलिए स्टार्ट करते हैं। 21 मई 2024 को आईआईटी पटना के दसवें दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया। इस समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? तो आईआईटी पटना के दसवें जो दीक्षांत समारोह किया गया था आयोजित, हाँ, इसमें जो मुख्य अतिथि थे वो थे सीएसआईआर के महानिदेशक डॉक्टर एन कलैसेल्वी। तो सीएसआईआर के द्वारा ही दिया जाता है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो दिया जाता है, अगर आप लोग सुने होंगे नाम तो हाँ, सीएसआईआर के द्वारा ही दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। सात मई 2024 को सात मई 2024 को Bihar में संपन्न लोकसभा के तीसरे चरण के मतदान में मतदान का प्रतिशत कितना रहा? तो जो अभी लोकसभा का जो चुनाव हुआ था 2024 में, तो उसका जो तीसरा चरण हुआ था Bihar में, और वोट कितना बढ़ा था Bihar में, तो साठ दशमलव जीरो छः प्रतिशत। एक सेपरेट वीडियो हम लोग देखेंगे जो कि 2024 लोकसभा से संबंधित उसमें क्वेश्चंस होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 28 मई 2024 को केंद्र सरकार ने देश के सभी राज्यों के 55 सरकारी एवं गैर सरकारी बिजली कंपनियों की रेटिंग एवं रैंकिंग जारी किया। इस रैंकिंग में north Bihar power distribution company एवं south Bihar power distribution company की रैंकिंग क्या है? तो सैंतीस और अड़तीस, सैंतीसवां और अड़तीसवां है। तेईस मई 2024 को पटना के प्रेमचंद्र रंगशाला में चौदहवें नटराज उत्सव का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो प्रेमचंद रंगशाला में चौदहवें नटराज उत्सव का आयोजन किया गया था। किसके द्वारा? ये किया गया है नटराज कला मंदिर के द्वारा। आगे बढ़ेंगे। तेईस मई 2024 को गया के महाबोधि मंदिर परिसर में भगवान बुद्ध की छब्बीस सौ अड़सठवीं जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित समारोह में बतौर मुख्य अतिथि कौन शामिल हुए थे? तो Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में Bihar के किस विश्वविद्यालय में मछलियों के डीएनए जांच के लिए राज्य की प्रथम पीसीआर, तो राज्य की प्रथम पीसीआर मशीन लगाने का निर्णय लिया गया है। ये किस विश्वविद्यालय में, यूनिवर्सिटी में? तो यह है आपका भीमराव अंबेडकर Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर में जो कि है।
सात मई 2024 को Bihar सरकार के शिक्षा विभाग ने अपनी योजनाओं का लाभ उठाने के लिए जिस पोर्टल का उपलब्ध जानकारी, जिस पोर्टल पर उपलब्ध जानकारी को आधार बनाने का निर्णय किया है, ई शिक्षा कोष पोर्टल है। अर्थात सात मई 2024 को Bihar सरकार के शिक्षा विभाग ने अपनी योजनाओं का लाभ उठाने के लिए जिस पोर्टल पर उपलब्ध जानकारी को आधार बनाने का निर्णय किया है वह कौन सा पोर्टल है? वह है ई शिक्षा कोष पोर्टल। 20 मई 2024 को संपन्न लोकसभा के पांचवें चरण के चुनाव में Bihar में मतदान का प्रतिशत कितना रहा? तो पांचवा चरण में है कितना रहा? छप्पन दशमलव सात छः प्रतिशत। एक मई 2024 को आंत रोगियों के इलाज के लिए Bihar का पहला स्टोमा क्लिनिक कहाँ खोला गया? तो आंत रोगियों के इलाज के लिए जो खोला गया Bihar का पहला स्टोमा क्लिनिक, ये खोला गया आईजीआईएमएस पटना में। एक मई 2024 को पद्मश्री से सम्मानित Bihar के प्रसिद्ध व्यक्ति नरेंद्र प्रसाद का निधन हो गया। उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो नरेंद्र प्रसाद का जो निधन हो गया उनका संबंध चिकित्सा क्षेत्र से था। इनको पद्म श्री अवार्ड भी मिल चुका है। Bihar सरकार द्वारा Bihar लघु उद्यमी योजना, तो Bihar लघु उद्यमी योजना 2024 के तहत लगभग छियानवे लाख परिवारों को प्रति परिवार कितनी वित्तीय सहायता प्रदान की गई है? तो चौरानवे लाख परिवारों को जो आ, जो दिया गया है वित्तीय सहायता वो दो लाख रुपए दिया गया है प्रत्येक परिवार को। Bihar सरकार ने राज्य के कलाकारों को प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए कितने जिलों को आम्रपाली प्रशिक्षण केंद्र खोलने की मंजूरी दी है? तो आम्रपाली प्रशिक्षण केंद्र खोलने की जो मंजूरी दी, मंजूरी जो दिया गया वो सभी जिला में दिया गया, अड़तीसों जिला में दिया गया। Bihar सरकार द्वारा की गई घोषणा के अनुसार राज्य के खिलाड़ियों को सालाना अधिकतम कितने रुपए तक की खेल छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी? तो अधिकतम जो प्रदान किया जाएगा वो कितने किया जाएगा? बीस लाख तक का प्रदान किया जा सकता है खेल छात्रवृत्ति।
9 मई 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Bihar के रोहतास जिले के अशोक विश्वास तथा दरभंगा जिले के राम कुमार मलिक को पद्मश्री से सम्मानित किया है। इन दोनों व्यक्तियों का संबंध किससे है? तो देखिए, अशोक विश्वास का जो संबंध है वो है टिकुली कला। तो Bihar की एक बहुत फेमस कला है टिकुली कला, अशोक विश्वास उनसे संबंधित है। और ध्रुपद जो गायन शैली है कला में, ये मिला राजकुमार मलिक को। इसी के क्षेत्र में योगदान को लेकर इनको पद्मश्री अवार्ड 2024 में दिया गया। तो इस पर Bihar में टोटल सात लोगों को पद्म अवार्ड मिला, जिसमें से पांच तो आपका हो गया पद्मश्री, एक पद्म विभूषण और एक पद्म भूषण। ठीक है, अगर आप लोग नहीं देखेंगे वीडियो तो जरूर प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं पद्मश्री अवार्ड वाला। चार मई 2024 को केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, चार मई 2024 को केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा जारी वायु गुणवत्ता सूचकांक में पूरे देश भर में Bihar के पटना एवं हाजीपुर शहर को कौन सा स्थान दिया गया है? तो पूरे देश भर में जो स्थान मिला है वो दूसरा एवं तीसरा मिला। पटना दूसरे नंबर पर है और आपका जो हाजीपुर है वो तीसरे नंबर पर है पूरे देश में। वायु प्रदूषण देखा जाए गुणवत्ता के तौर पर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तीन मई 2024 को इंडोनेशिया में आयोजित जकार्ता फ्यूचर्स फोरम में Bihar का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो तीन मई 2024 को इंडोनेशिया में आयोजित जकार्ता फ्यूचर्स फोरम में Bihar का जो प्रतिनिधित्व किया था वो कौन? तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग Bihar की जो सचिव है मन्ना प्रियासी ने की थी। हिमाचल प्रदेश के नगरोटा में, हिमाचल प्रदेश के नगरोटा में आयोजित Khelo India inter zonal women's weight lifting championship, तो हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के नगरोटा में आयोजित Khelo India inter zonal women's weight lifting championship में Bihar के पटना जिले की खुशी कुमारी, पटना जिला की खुशी कुमारी कौन सी पदक जीती? तो इनको मिला है ब्रॉन्ज मेडल, कांस्य पदक। हाल ही में Bihar के किस जिले में, हाँ, हाल ही में Bihar के किस जिले से खुदाई के दौरान पांचवी सदी के गजलक्ष्मी की प्रतिमा मिली है? तो ये मिला है नवादा जिले के मेसकौर प्रखंड से। हाल ही में वडेम मेले का जो आयोजन कहाँ किया गया? तो वडेम मेला का जो आयोजन किया गया ये किया गया वडेम राघव सूर्य मंदिर औरंगाबाद में।
Bihar के वाणिज्यिक कर विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार, Bihar के वाणिज्यिक कर विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार वर्ष 2022-23 की तुलना में वित्तीय वर्ष 2023-24 में वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी संग्रह में कितने प्रतिशत वृद्धि देखी गई है? तो 18.13 प्रतिशत की वृद्धि देखा गया है। Bihar का वह जिला जो पासपोर्ट बनाने के मामले में पूरे देश में पहले स्थान पर रहा, तो वह कौन सा जिला है? तो वह जिला है सिवान जिला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Bihar की मीरा कुमारी को भारतीय पैराशूटिंग टीम का कोच नियुक्त किया गया है। उनका संबंध है कहाँ से, अर्थात किस जिले से? तो उनका जो संबंध है वो पूर्णिया जिले से है मीरा कुमारी का। चुनाव आयोग ने पटना के किस ट्रांसजेंडर महिला को Bihar का स्टेट आइकॉन बनाया है? तो मोनिका दास को बनाया था, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Bihar का वह व्यक्ति जिसे हाल ही में राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम का कोच नियुक्त करने की घोषणा की गई है, तो किन्हें किया गया? तो ये किया गया घोषणा हरेंद्र सिंह को लेकर, जो राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बनेंगे। ये आपका मई का news है, ये कोच बन चुके हैं। 30 मई 2024 को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित Bihar के मैथिली भाषा के प्रख्यात साहित्यकार कमलकांत झा का निधन हो गया। तो देखिए, कमलकांत झा को जो मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार, वो कब मिला था? 2020 में मिला था। और उनकी एक रचना थी जिसके लिए मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार, उपन्यास, उसका नाम था गाछ रूसल अच्छे। उनका निधन हो गया। ठीक है, तो इसमें पूछा क्या गया था? हाँ, इसमें यही पूछा गया था उनको किस उपन्यास को लेकर दिया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार। हाल ही में राष्ट्रीय प्रत्ययन बोर्ड से मान्यता पाने वाला Bihar का पहला पॉलिटेक्निक कॉलेज कौन है? तो जो national board of agree accreditation जो होता है प्रत्ययन, उससे मान्यता मिला वो श्री राम पॉलिटेक्निक कॉलेज को मिला, जो कि मधुबनी में अवस्थित है। हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत लाभ उठाने के मामले में Bihar का पूरे देश में कौन सा स्थान है? तो चौथा स्थान है। सुकन्या समृद्धि योजना जो इसमें लड़कियों के लिए जो एक तरह का समझिए कि इन्वेस्टमेंट होता है, उसमें आप कुछ पैसा रखिए, मैच्योरिटी पीरियड तक आपको उसका इंटरेस्ट वगैरह मिलते रहेगा।
हाल ही में Bihar सरकार के खान एवं भूतत्व विभाग द्वारा गूगल मैपिंग के जरिए किस नदी तट की निगरानी की घोषणा की गई है? सोन नदी को। हाल ही में मखाना पर हाल ही में मखाना पर तीन दिवसीय राष्ट्रीय सेमिनार का आयोजन Bihar में कहाँ किया गया? तो मखाना पर तीन दिवसीय राष्ट्रीय सेमिनार का जो आयोजन किया गया वो कहाँ? वो कृषि कॉलेज पूर्णिया में किया गया। ठीक है, तो हम लोग ने देख लिया था आ, मई। अब हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में जून का देखेंगे One-liner. ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। धन्यवाद।